संजे चौधरी जी किस आधार पर आपकी पार्टी ये क्लेम करती ही कि आप राजस्थान जीत लेंगे आपके पास नित्रत तो किसका है वहां पर संजे चौधरी जी आवाज आ रही है देखिए हम इस आधार पर राजस्थान को जीतने की बात कर रहे हैं क्योंकि हा रहे हैं आपको मेरी आवाज आ रहे हैं पर्फेक्ट गोएड लेकिर राजसान की सीमाएं तीन राज्यों से मिलती हैं उत्तरप्रदेश से मध्धप्रदेश से और गुजरात से और इन तीनों राज्यों की तुल्ना में राजसान में बैठा हुआ आम आदमी जम कब्बेर करता है कि राजसान में महेंगाई उत्तरप्रदेश, मध्धप्रदेश और गुजरात से जादा है क्योंकि महेंगाई पर प्रमुक रूप से जो असर डालता है वो पेट्रोलियम डालता है पेट्रोल और डीजल वहां महगा है और महगाई की दर राजस्थान में जादा है दूसरी बात बेरोजगारी की दर भी 26 प्रतिशत से जादा है जो इन भारती जंता पार्टी के शाषित राज्यों की तुल्ला में सबसे जादा है तीसरी बात की अगर चर्चा की ज थरत्र तो आपस में लड़ने लग जाता है हमने देखा है हमारे सामने उदाण है उत्तर-पदेश का ही उदाण है कैसे अखिलेश और ौषिव्पाल जी लड़े थे सत्ता चली गई पंजाब में हमने देखा है अमरेंदर सिंग और सिद्धु जी को कॉंघ्रेस का जो सत् प्रतिदुन्दिता करते हैं तो हमने देखा है कि जनता उन्हें स्विकार नहीं करती मुझे लगता है कि जो बेसिक पैराबीटर ऑफ पॉलिटिक्स है वो चाहें महंगाई हो चाहें बेरोजगारी हो चाहें महिलाओं का उत्पीडन हो और चाहें नेत्रतु की कुशलता हो इन चारों पैमाने पर अगर जनता निरड़े करेगी तो निशित रूप से वो पाएगी कि कॉंग्रेस राज्य का साशन चलाने के लिए समर्थ नहीं है जबकि बगल के राज्यों में उससे बहतर पैरामीटर्स पर भारती जनता पार्टी की सरकारे उसी इस्तिती में परिस्तिती में बहतर डंग से काम करके दिखा रही है और मुझे लगता है कि ये चारों पैमाने पर अगर जनता निरड़े करेगी तो निशि देखे मुझे लगता है कि इसका निरड़े तो चुनाओ प्रणाम के आने के बादी बहतर डंग से सामने आएगा क्योंकि कौन सा इशू चलता है ये चुनाओ के बीच में उतरा नहीं पता चलता निरड़े आने पर निशित रूप से उसका विश्लेशन होता है और राजस बीच भी राजस्थान में कौंग्रेस की सरकार जंता की समस्याओं के समाधान के लिए बहतर तरीके से काम नहीं कर पाई और सत्ता का संघर्ष एक लंबी कतार है कि जब सत्ता में संघर्ष होने लग जाता है तो वो राजनेतिक दल जंता का विश्वास खो देता है मुझे लगता है कि ये भी एक बड़ा आधार बनेगा